एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसे angel numbers जो आपके जितने भी chakras हैं उनको बैलेंस करते हैं, क्योंकि ये chakras जो होते हैं हमारे, ये बैलेंस होने बहुत ज़रूरी है, समय समय पे एनर्जाइज होने बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये chakras ये जो हमें मनी भी दिलवाते हैं, रिलेशनशिप भी हमारे ठीक करवाते हैं और साथ ही हमारे हेल्थ का जो इशूज़ है वो भी इन्हीं की वजह से कहीं ना कहीं अगर हम चाहें तो ठीक रह सकता है। तो ये chakras को एनर्जाइज होना और बैलेंस होना बहुत बहुत ज़रूरी है। तो ये angel numbers, अगर आप, मैं आपके साथ बहुत सारे उपाय शेयर कर सक करती हूँ, बहुत सारे angel numbers शेयर करती हूँ, बहुत सारी टेक्निक शेयर करती हूँ, और अगर आप कैपेबल नहीं हैं या फिर आपको लगता है कि आप वो सारी टेक्निक्स नहीं कर सकते या आपको लगता है वो उपाय आप नहीं कर सकते और आपको लगता है आप कर ही नहीं सकते, तो आप ये एंजल नंबर से सुबह सुबह डेली अगर अपने ये सारे chakras बैलेंस करते हैं तो आप अपने मनी के प्रॉब्लम को ख़त्म करते हैं, आप अपनी रिलेशनशिप के प्रॉब्लम को ख़त्म करते हैं और साथ ही आपका जो अगर कोई भी हेल्थ इशू है, कोई भी, वो भी ख़त्म हो जाएगा। धीरे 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 आप ये chakras को बैलेंस करेंगे तो आप देखेंगे धीरे धीरे आपके अंदर आपके अंदर कॉन्फिडेंस भी भरेगा, आपका कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा होगा, क्योंकि हर एक chakras कहीं ना कहीं हमारे किसी ना किसी स्किल के साथ अटैच्ड हैं, बहुत सारी चीज़ों के साथ अटैच्ड हैं। हाँ, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ यही angel numbers जो आपके chakras को बैलेंस भी करेंगे और साथ में एनर्जाइज भी करेंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहेगा, बट उससे पहले जान लीजिए मैं कौन। मैं शालिनी गुप्ता, वास्तु कंसल्टेंट। नमस्ते आप सबको मेरा। आशा करती हूँ आप लोग घर में सब सही होंगे, मज़े में होंगे, मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरी ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं, आप यही हंसते रहें और मुस्कुराते रहें। दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि ये angel numbers बहुत ही काम के हैं। मैं सारे angel numbers आपके लिए आपके साथ शेयर करती हूँ। angel numbers के जो वीडियो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि बहुत ही सिंपली तरीके से, बहुत ही बिना खर्चे से आप अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए मैं बात करती हूँ। सबसे पहला जो चक्रा होता है वो हमारा होता है क्राउन चक्रा। तो सबसे पहले मैं आपके आपसे बात करूंगी क्राउन चक्रा को। क्राउन चक्रा को एनर्जाइज करने के लिए जो नंबर है वो है one zero zero one six double eight. ये नंबर है one zero zero one six double eight. इससे हमारा क्राउन चक्रा एनर्जाइज होगा। आपने सुबह मेडिटेशन पोज में बैठना है, सुबह आंख बंद करके बैठना है। उसके बाद आप सबसे पहले क्राउन चक्रा के लिए आप स्टार्ट करेंगे और क्राउन चक्रा को एनर्जाइज करेंगे। आप सिर्फ ये नंबर चैंट करेंगे और ये विजुअलाइज करेंगे कि ये एनर्जाइज हो रहा है। सेकेंड नंबर, सेकेंड जो है वो है हमारा थर्ड आई चक्रा, वो है, उसका नंबर है eight two eight eight one three three.
Eight two eight eight one three three. ठीक इसी तरीके से अब आप अपने थर्ड आई चक्रा को एनर्जाइज करेंगे। जब जैसे जैसे आप नीचे आएंगे उस पॉइंट पर आप एनर्जी लगाएंगे, आप ध्यान देंगे, आप ये देखेंगे कि वो बैलेंस हो रहा है। तीसरा जो चक्रा होता है वो है थ्रॉट चक्रा, जिससे हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी हो जाती है। ये अगर बैलेंस होता है तो लोग आपकी बात सुनना स्टार्ट हो जाती है। तो नंबर है seven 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 four zero eight nine, seven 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 four zero eight nine. अब आपको बहुत सारे डाउट्स होंगे, ज़रूर आपके साथ शेयर करूंगी, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। इसलिए बार बार कहती हूँ वीडियो को एंड तक देखिएगा, जंप मत कीजिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं कोई चीज़ आप मिस कर देंगे। तो अब थ्रॉट चक्रा को भी बैलेंस करते समय आप थ्रॉट के ऊपर ध्यान देंगे, यहाँ गले के अंदर भी ध्यान देंगे कि आप इसको एनर्जाइज कर रहे हैं और बैलेंस कर रहे हैं। उसके बाद आता है हार्ट चक्रा, जिसे बोलते हैं फोर्थ चक्रा जो होता है वो हमारा हार्ट चक्रा होता है। अब उस पर five four five six eight two one, इस पर भी आपने ध्यान देखना है। हार्ट चक्रा को भी आप एनर्जाइज करें, इस चीज़ पर देखेंगे, बैलेंस कर रहे हैं आप लाइट वहाँ पे हार्ट चक्रा पे आंख बंद करके आपको ये सारे नंबर्स करने हैं। एक बार आप पढ़ लीजिएगा, रीड कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, उसके बाद आपको ये नंबर्स आपको आंख बंद करके मेडिटेट पोज में बैठ जाइए, आप मेडिटेशन पोज में बैठ जाइए, उसके बाद आप इनको चैंट करते रहिए, ठीक है। अब मैं बात करूंगी सोलर प्लेक्सस जो होता है वो उसके ऊपर। अब वो है नंबर है उसका eight zero zero three zero one one, eight zero zero three zero one one. Solar plexus आपके नीचे हार्ट से थोड़ा नीचे आकर आपके साइड में होता है। सोलर प्लेक्सिस पे आप ध्यान देंगे कि सोलर प्लेक्सिस आपका जो है चक्रा जो है आपका, क्योंकि ये एक ऐसा चक्रा है जो अटैच्ड होता है रिलेशनशिप से। अगर आपके रिलेशनशिप में कोई ना कोई इशू है तो हार्ट चक्रा और सोलर प्लेक्सिस दोनों को आपको इसको हील करना होता है, इसको एनर्जाइज करना बहुत ज़रूरी होता है। ज़रूरी नहीं है इसके लिए आपको रेकी आना ज़रूरी है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि लोग बोलते हैं जिनको रेकी आता है या प्राणिक हीलिंग आता है वो ही ये सब कर सकते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग खुद भी ये कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल टेक्निक्स मैं आपके साथ यूज़ करती हूँ ताकि ये सिंपल टेक्निक से आप खुद अपने आप की सारी प्रॉब्लम्स ख़त्म कर सकें। अब नेक्स्ट मैं आपसे बात करूंगी नेवल का, जो नेवल वाला जो चक्रा होता है जिसका नंबर है five four two eight one three one, five four two eight one three one. ये नेवल पर है, आपको नेवल पर ध्यान देना है क्योंकि सारी बीमारियां हमारी जितनी भी हैं वो यहाँ से जुड़ी हैं। क्योंकि कहते हैं कि अगर यहाँ पे अगर आप ऑयलिंग करते हैं सुबह सुबह तो कहीं ना कहीं आपके पूरे मतलब पूरे शरीर में आप अपने पूरे शरीर को ऑयलिंग देते हैं, क्योंकि नेवल जो होता है ये बहुत ही हमारा जुड़ा होता है एक हेल्थ से रिलेटेड इशू से। अगर आपको हेल्थ से रिलेटेड इशू है तो इसको एनर्जाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अब मैं नेक्स्ट लास्ट आपको बताऊंगी Root चक्रा, जो कि मनी से रिलेटेड है। अगर आपको अगर बहुत सी मनी की प्रॉब्लम है, अगर इसको आप डेली अगर आप एनर्जाइज करते हैं डेली, अगर आपको सिर्फ मनी की ज़रूरत है और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आप मनी को एनर्जाइज करते हैं, मनी चक्रा को एनर्जाइज करते हैं, यानी कि Root चक्रा को एनर्जाइज करना चाहते हैं, तो नंबर नोट कर लीजिए one three Two three two five one, one three two three two five one, ये नंबर्स हैं सारे चक्रास के। अब मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक लास्ट नंबर जो आपके सारे पूरे चक्रास को क्लीन करेगा। मतलब अगर आप चाहते हैं ये सारे एक एक पर्टिकुलर चक्रा क्लीन करने के बाद, क्लीन करने के बाद उसके बाद एनर्जाइज करने के बाद आप ये लास्ट नंबर 28 टाइम्स कीजिएगा। वो नंबर है five six five one five two one, five six five one five two one. ये सारे चक्रास को क्लीन करेगा। अब आप लोग सोच रहे होंगे अगर मैम हम सिर्फ यही नंबर यूज़ करें और सारे नंबर यूज़ ना करें, ऐसा नहीं है। वो सारे नंबर भी आपको, सपोज आपको रिलेशनशिप का इशू है तो आप हार्ट चक्रा और सोलर प्लेक्सस चक्रा भी यूज़ करेंगे। अगर आपको कम्युनिकेशन आपका स्किल अच्छा नहीं है या फिर आपका कोई ऐसा काम है जिसमें आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए तो आप कम्युनिकेशन स्किल को आप हील करेंगे, एनर्जाइज करेंगे। और अगर आपको आपको दूर का नहीं दिखाई देता, अगर आइज़ में इशू है या ऐसा कुछ है, अगर आप अपनी आई साइटेडनेस बढ़ाना चाहते हैं तो आप थर्ड आई चक्रा को आप एनर्जाइज करेंगे, हील करेंगे। इस तरीके से क्राउन चक्रा को हील करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि जो लाइटिंग है, जो हील है, वो यहीं से स्टार्ट होता है। तो इस तरीके से आपको एक एक चक्रा को भी हील करना बहुत ज़रूरी है। तो ये सारे नंबर्स आपके बहुत ज़रूरी है। तो आप वो सारे नंबर्स कितनी कितनी बार करने हैं, आई होप आपको ये बात दिमाग में आ रहा होगा आपके। तो इन नंबर्स को आप, इनको एक एक, इनका एक साइकिल होगा एक एक बार का, तो आप 28 टाइम्स कर लीजिए या फिर आप 10 टाइम्स भी कर सकते हैं। और उसके बाद जो लास्ट वाला नंबर मैंने आपको बताया वो 28 टाइम्स कर लीजिए। इन सबको 10 टाइम्स या 28 टाइम्स करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, आपके पास टाइम होगा, नहीं तो आप 28 टाइम्स कर सकते हैं। लास्ट वाला नंबर आप 28 टाइम्स करेंगे। तो इस तरीके से आप अपने सारे चक्रास को बैलेंस करेंगे, क्योंकि एक बार क्या, बहुत बार मेरे पास कमेंट आए हैं कि कुछ ऐसे angel numbers बताइए जिनसे आप अपने चक्रास अपने हम बैलेंस कर सकते हैं, क्योंकि चक्रास को बैलेंस करना ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये चक्रास बैलेंस हो जाते हैं ना तो हमारी कहीं ना कहीं बहुत सारी प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाती है, बहुत सारी। हमें कोई उपाय, कोई रेमेडी कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल ये उपाय, सिर्फ ये angel numbers चैंट करने से आप अपने चक्रास को हील करेंगे, अपनी सारे इश्यूज को ख़त्म करेंगे। आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thank you friends.